नमस्कार दोस्तों, aaosikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं दो रंग का एक बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन लाई हूँ, जिसे आप बच्चों के स्वेटर में डालिए, चाहे किसी लेडीज़ प्रोडक्ट में डालिए, ये बहुत ही अच्छा लगेगा। इसे आप cap में, शूज़ में, सॉक्स में भी डालिए, ये बहुत ही अच्छा लगेगा। तो इसे बनाने के लिए हमें चार के मल्टीपल फंदे चाहिए और एक फंदा एक्स्ट्रा। जब हम ऐसे चार चार फंदे गिने तो लास्ट में हमारे पास एक फंदा बचना चाहिए, तभी ये डिज़ाइन अच्छी तरह सेट होगा। यदि हमें फंदे बढ़ाने हो तो हम रॉन्ग साइड से फंदे बढ़ा सकते हैं। और ये राइट साइड में से डिज़ाइन शुरू होता है तो हम अपना सेकेंडरी कलर अटैच कर लेंगे। पहला फंदा सीधा बुनेंगे, ये हमारा एज स्टिच है। नेक्स्ट फंदा सीधा, फिर उल्टा, फिर सीधा। अगला फंदा हम स्लिप कर लेंगे, फिर नेक्स्ट सीधा, उल्टा, सीधा। नेक्स्ट फंदा हम स्लिप कर लेंगे। तो पहला फंदा एज स्टिच है और इन्हीं चार फंदों को हमें पूरी सिलाई में दोहराना है। सीधा, उल्टा, सीधा। तीन फंदे हमने सेकेंडरी कलर से बुन लिए, चौथे फंदे को हम स्लिप कर लेंगे। फिर तीन फंदे हम सेकेंडरी कलर से बुनेंगे, पहला सीधा बुनेंगे, फिर दूसरा उल्टा, फिर तीसरा फंदा सीधा और चौथे फंदे को हम स्लिप करेंगे। फिर सीधा बुनेंगे, उन अपनी ओर करेंगे उल्टा, उन दूसरी ओर सीधा, चौथा फंदा स्लिप करेंगे। फिर हमें तीन फंदा सेकेंडरी कलर से बुनना है, तो पहला सीधा, दूसरा उल्टा, तीसरा सीधा और ये लास्ट फंदा एज स्टिच है तो इसे हम सीधा बना लेंगे। और रॉन्ग साइड से जो फंदा जैसे दिखाई दे रहा है, यानी कि पहला फंदा स्लिप करेंगे, दूसरा फंदा उल्टा दिखाई दे रहा है तो इसे हम उल्टा बुनेंगे। ये देखिए सीधा फंदा दिखाई दे रहा है तो इसे सीधा, नेक्स्ट उल्टा, फिर स्लिप, फिर उल्टा, सीधा, उल्टा, स्लिप, उल्टा, सीधा, उल्टा, स्लिप, उल्टा, सीधा, उल्टा, स्लिप। तो इसी तरह जो फंदा जैसा हमें दिखाई दे रहा है, उसे वैसा ही बुनना है। स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप कर लेना है और जो फंदा सीधा है उसे सीधा, जो फंदा उल्टा है उसे उल्टा बुनते हुए लाइन कंप्लीट कर लेंगे। तो ये हमने दो फंदे दो लाइन कंप्लीट कर लिए। अब तीसरा लाइन हम अपने मेन कलर से बुनेंगे। तो तीसरा लाइन हम अपने प्राइमरी कलर से बुनेंगे। पहला फंदा सीधा, ये एज स्टिच है, इसे हम सीधा बुनेंगे। नेक्स्ट फंदा अपनी ओर सिलाई करेंगे, नेक्स्ट फंदा उल्टा, फिर उन दूसरी ओर करेंगे सीधा, फिर उन अपनी ओर करेंगे उल्टा, फिर उन दूसरी ओर करेंगे सीधा, उन अपनी ओर उल्टा, उन दूसरी ओर सीधा, उन अपनी ओर उल्टा। और देखिए ये जो फंदा हमने उतारा था ये आ गया सीधा, तो ये सीधा होना चाहिए। फिर नेक्स्ट उल्टा, फिर उन दूसरी ओर, बीच वाला फंदा सीधा, उन अपनी ओर उल्टा, उन दूसरी ओर, और ये स्लिप किया हुआ फंदा ये होना चाहिए सीधा। तो तीन फंदों में, इन तीन फंदों में पहला उल्टा बुनेंगे, दूसरा सीधा, तीसरा उल्टा और स्लिप किया हुआ फंदा सीधा। उन अपनी ओर करेंगे। तीन फंदों में पहला उल्टा, दूसरा सीधा, तीसरा उल्टा और चौथा फंदा सीधा। चौथा फंदा स्लिप किया है, इसे हम सीधा बुनेंगे। उन अपनी ओर उल्टा, सीधा, उल्टा और लास्ट फंदा एज स्टिच है, इसे हम सीधा बना लेंगे। अब ये डिज़ाइन का चौथा लाइन है और रॉन्ग साइड। तो पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे और दूसरा फंदा देखिए ये सीधा दिख रहा है तो इसे हम सीधा बुनेंगे, ये उल्टा दिखाई दे रहा है तो उसे उल्टा, यानी जो फंदा सीधा दिखाई दे रहा है उसे सीधा बुनेंगे और जो फंदा उल्टा दिखाई दे रहा है उसे उल्टा बुनेंगे। तो एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा, उन अपनी ओर, अगला फंदा उल्टा, उन दूसरी ओर नेक्स्ट सीधा। जो सीधा दिखाई दे रहा है उसे सीधा और जो उल्टा दिखाई दे रहा है उसे उल्टा बुनते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे।
अब फिफ्थ रो में हम फिर सेकेंडरी कलर के ऊन से बुनेंगे। तो पहला फंदा इसे सीधा बुनेंगे, नेक्स्ट फंदा भी सीधा, अगले फंदे को स्लिप कर लेंगे, फिर फिर नेक्स्ट फंदा सीधा, फिर उल्टा, फिर सीधा, अगला फंदा स्लिप करेंगे, फिर उन अपनी ओर करेंगे, अगला फंदा स्लिप करेंगे, फिर नेक्स्ट फंदा सीधा, फिर उल्टा और फिर सीधा, नेक्स्ट फंदा। ये देखिए अब ये बीच का फंदा है, इसे हम स्लिप करेंगे और ये जो हमारा लाइन गया है इसमें से पहला फंदा सीधा बुनेंगे और ये फंदा जो हमने पिछली बार स्लिप किया था उसे अब हम उल्टा बुनेंगे। फिर उन दूसरी ओर नेक्स्ट फंदा सीधा और ये तीन फंदों में से ये बीच का फंदा इसे हम स्लिप कर लेंगे। फिर नेक्स्ट फंदा सीधा, उन अपनी ओर उल्टा, उन दूसरी ओर सीधा, बीच का फंदा स्लिप कर लेंगे, सीधा, उल्टा, सीधा, स्लिप कर लेंगे और लास्ट में दो फंदे इसे हम सीधा बना लेंगे। रॉन्ग साइड से जो फंदा सीधा दिखाई दे रहा है उसे सीधा और जो फंदा उल्टा दिखाई दे रहा है उसे उल्टा बना लेंगे और स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप कर लेंगे। स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप कर लेंगे। ये फंदा उल्टा दिखाई दे रहा है, इसे हम उल्टा बनाएंगे। नेक्स्ट फंदा देखिए सीधा दिखाई दे रहा है तो इसे हम सीधा बनाएंगे। उन अपनी ओर, नेक्स्ट फंदा उल्टा, इसे उल्टा बनाएंगे। स्लिप किए हुए फंदा ये स्लिप कर लेंगे। तो तीन फंदों में पहला फंदा उल्टा, दूसरा सीधा, तीसरा उल्टा, नेक्स्ट स्लिप, उल्टा, सीधा, उल्टा, स्लिप, उल्टा, सीधा, उल्टा, स्लिप। लास्ट में दो फंदे हैं, इन्हें हम उल्टा बना लेंगे। अब सेकेंडरी कलर से दो लाइन हो गया, तो अब हम प्राइमरी कलर से बुनेंगे। तो देखिए ये फंदा हमारा सीधा आना चाहिए, तो पहला फंदा सीधा, नेक्स्ट उल्टा, फिर सीधा, फिर उल्टा, फिर सीधा, नेक्स्ट उल्टा। स्लिप किया हुआ फंदा ये सीधा रहेगा। फिर एक फंदा हमें सीधा बुनना है, एक फंदा उल्टा और स्लिप किया हुआ फंदा सीधा। तो हमने सीधे से शुरू किया है। देखिए ये स्लिप किया हुआ फंदा ये सीधा हो गया और फिर तीन फंदों में से पहला फंदा उल्टा बुनेंगे, बीच वाला फंदा सीधा, तीसरा फंदा उल्टा और ये स्लिप किया हुआ फंदा तो ये सीधा आ गया। तीन फंदों में से पहला फंदा उल्टा, दूसरा फंदा सीधा, तीसरा फंदा उल्टा और स्लिप किया हुआ फंदा सीधा। नेक्स्ट उल्टा और फिर लास्ट फंदा एज स्टिच है, इसे सीधा बना लेंगे। और रॉन्ग साइड से जो फंदा सीधा दिखाई दे रहा है उसे सीधा और जो फंदा उल्टा दिखाई दे रहा है उसे उल्टा बनाएंगे। एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा। जो फंदा सीधा दिखाई दे रहा है उसे सीधा और जो फंदा उल्टा दिखाई दे रहा है उसे उल्टा बुन लेंगे। तो एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा बुनते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। तो इन्हीं आठों लाइनों को हमें पूरे sweater में दोहराना है। डिज़ाइन चार लाइन का ही है, अगले चार लाइन में डिज़ाइन का जगह बदल जाएगा। एक रंग के ऊन से दो लाइन बनाने के बाद अगला दो लाइन दूसरे रंग के ऊन से बनाया जा रहा है। अब फिर design, अब पहले लाइन से design शुरू हो जाएगा। और फिर अब सेकेंडरी कलर के ऊन से पहला नेक्स्ट फंदा सीधा, फिर ऊन अपनी ओर उल्टा, ये जो स्लिप किया हुआ फंदा है ये उल्टा हो जाएगा, फिर नेक्स्ट सीधा। और देखिए ये बीच का फंदा है, design के बीच का फंदा है, तो इसे हम स्लिप कर लेंगे। अब ये देखिए ये सीधा फंदा है तो ये पहला फंदा सीधा और ये जो अ, अ, सीधी लाइन गई है ये हो जाएगा उल्टा, फिर सीधा नेक्स्ट फंदा। ये देखिए design का तीसरा फंदा, मिडिल फंदा है तो इसे हम स्लिप कर लेंगे।
और ये तीन फंदा हमें सेकेंडरी कलर से बुनना है तो पहला फंदा सीधा बुनेंगे, नेक्स्ट फंदा उल्टा, फिर सीधा, फिर स्लिप, फिर सीधा, फिर उल्टा, फिर सीधा, फिर देखिए बीच का फंदा है डिज़ाइन का, ये हो जाएगा स्लिप। और ये जो है वो दूसरा फंदा हो जाएगा, सेकेंडरी कलर्स का ये दूसरा फंदा हो जाएगा। पहला फंदा सीधा, दूसरा फंदा उल्टा, फिर सीधा, फिर स्लिप। यानी फिर हमें अपने आठों लाइनों को दोहराना है। तो मैं थोड़ा डिज़ाइन बना के आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, डिज़ाइन बन के तैयार है। सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा। आठ लाइन का रिपीटेड डिज़ाइन है। एक रंग के ऊन से दो लाइन बनाने के बाद अगला दो लाइन दूसरे रंग के ऊन से बनाया जा रहा है। तो डिज़ाइन आपके सामने है। आशा है आपको अच्छा लगा होगा। तो यदि आपको डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, डिज़ाइन को अपने दोस्तों में, अपने रिश्तेदारों में शेयर करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।